अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। I hope so all of you are fine. तो आज हमने जो है वो जो डिस्कस करना है वो मॉड्यूल 138 एंड 139 है of bio 202 final term second semester. तो इसमें हमने जो मॉड्यूल आज डिस्कस करना है बेसिकली वो 138 है। एक न्यू हम चीज़ जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं, न्यू हमने स्टार्टिंग ली है। पीछे हम जो है वो लिपिड्स की केमिस्ट्री में जो डिस्कस कर रहे थे वो हमारे पास फास्फो लिपोप्रोटीन्स थे। आज हमने जो डिस्कस करना है वो phospholipids डिस्कस करना है। इसमें 138 हमारे पास जो मॉड्यूल है इसमें हमने स्ट्रक्चर जो है वो देखनी है बेसिकली phospholipids की। तो फास्फोलिपिड जो है आप नाम से देखें phospholipids किस चीज़ का कम्बिनेशन है। फॉस्फो का मतलब है इसके अंदर फास्फोरस ग्रुप होता है, लिपिड्स का मतलब है कि इसके अंदर लिपिड्स होते हैं। तो ये फास्फो एंड लिपिड्स का जो कम्बिनेशन है ये phospholipids बनाता है। अब जो phospholipids हैं ये फर्दर किस चीज़ से मिलकर बने होते हैं या किस चीज़ पे कंपोज्ड होते हैं वो दो क्लासेस होती हैं, ठीक है। तो there are two classes of phospholipids, दो those that have glycerol as backbone, glycerophospholipids that those contain sphingosine. अब हमारे पास दो तरह के phospholipids होते हैं, एक वो होंगे जिनकी बैकबोन में Glycerol लगा हुआ होगा और कुछ वो होंगे जिनकी बैकबोन में स्फिंगोसाइन लगा होगा। तो वो वाले phospholipids जिनकी बैकबोन में जो है वो Glycerol लगा है उन्हें हम कहेंगे Glycerol phospholipids, और जिनकी बैकबोन में स्फिंगोसाइन लगा हुआ है उसे कहेंगे स्फिंगोसाइन phospholipids, ठीक है। तो ये बेसिकली कंपोजिशन होगी phospholipids की। Phospholipids are the predominant lipid of cell membrane. आप अपने पिछली क्लासेस में भी जो ये चीज़ स्टडी की होगी कि जो हमारे पास होती है सेल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, उसके आउटर रीजन पे जो है phospholipids अटैच होते हैं। तो बेसिकली phospholipids जो हैं वो मेम्ब्रेन का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, ये मेम्ब्रेन के अंदर जो है phospholipids इंटेंगल्ड होते हैं। Membrane lipid are amphipathic. Amphipathic का मतलब यहाँ पर यह है कि ये दो तरह की डुअल नेचर शो करते हैं कि इनके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ना उनका एक एंड जो है वो हाइड्रोफोबिक होता है और दूसरा जो है हाइड्रोफिलिक होता है। तो बेसिकली फॉस्फोलिपिड जो होंगे एम्फीटेरिक भी कह सकते हैं, एम्फीपैथिक भी इन नेचर कह सकते हैं कि इनके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका एक सिरा जो है हाइड्रोफोबिक होगा और एक होगा हाइड्रोफिलिक, मतलब कि एक वाटर लविंग होगा एक वाटर लिविंग होगा। तो ये इसकी जो है वो फर्दर करेक्टरिस्टिक है। इसके बाद है कि देयर हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन जो है वो देखिए हमने कहा कि हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन वो होता है जिस जो वाटर के साथ इंटरेक्ट करता है, हाइड्रोफोबिक वो होता है जो वाटर से दूर भागता है, जो वाटर को अपने साथ जो है वो जोड़ता नहीं है। तो हम यहाँ पर हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक की बात की तो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन के अंदर क्या होगा कि जो मॉलिक्यूल्स होंगे phospholipids के वो आपस में जुड़े हुए होंगे, जबकि जो हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन होगा उसके अंदर वो डायरेक्ट वाटर के साथ जुड़े हुए होंगे, ठीक है। तो ये इनका जो है वो इनकी ये करेक्टरिस्टिक जो है वो ये माइंड में रखने वाली है कि हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक में वो कैसे एक, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं।
ठीक है। तो hydrophobic interaction with water direct their packing into sheet called membrane bilayer. अब क्या है कि जो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन होगा उसमें तो वो आपस में जुड़े हुए होंगे phospholipids के मॉलिक्यूल, लेकिन जो हाइड्रोफिलिक का इंटरेक्शन है जिसके अंदर वो उसके मॉलिक्यूल जो हैं वो वाटर के साथ जुड़े हुए होंगे, तो ये हाइड्रोफिलिक का जो इंटरेक्शन है इनका, इसकी वजह से जो phospholipids हैं वो मेम्ब्रेन को बाइलेयर बनाते हैं, मतलब दो लेयर्स वाली बनाते हैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ हमने डिस्कशन की हुई है कि जो लिपिड होती है वो, सॉरी जो मेम्ब्रेन होती है वो लिपिड बाइलेयर से मिलकर बनी हुई होती है, मतलब उसके ऊपर और नीचे लिपिड्स की लेयर होती हैं, दरमियान में प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। तो ये जो इनका बाइलेयर वाली स्ट्रक्चर है ये कौन बनाता है, बेसिकली जो हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन ऑफ phospholipids है ना वो मेम्ब्रेन की बाइलेयर जो आइडेंटिटी है उसको जो है वो डिफाइन करता है। The formation of membrane bilayers help in partitioning the cellular environment and extracellular environment. अब जो बाइलेयर का मतलब है दो लेयर्स का बन जाना, तो ये लेयर्स बनने का मकसद क्या है कि यहाँ पर जब हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन ऑफ वाटर के थ्रू लिपिड जो बाइलेयर बनता है, जो दो लेयर्स बनती हैं, दो मेम्ब्रेन्स बनती हैं, उनकी वजह से जो सेल के अंदर वाला मवाद है और जो सेल के बाहर वाला मवाद है वो एक दूसरे से सेपरेटली शो होना शुरू हो जाते हैं। मतलब इंट्रासेलुलर मटेरियल और जो एक्स्ट्रा सेलुलर इन्वायरमेंट है एक दूसरे से प्रोमिनेंटली अलग अलग शुरू शो होना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। Non membrane bound phospholipid several addition function in the body, for example a component of lung surfactant. इसमें क्या है कि जो हमारे पास जो तो हमने कहा कि phospholipids मेम्ब्रेन का हिस्सा होते हैं, इंपॉर्टेंटली हमने ये बात कह दी, लेकिन कुछ ऐसे भी phospholipids होते हैं जो कि मेम्ब्रेन का हिस्सा नहीं होते, बल्कि वो बॉडी के अंदर कुछ एडिशनल फंक्शन कर रहे होते हैं। जैसे कुछ फास्फोलिपिड जो हैं वो सरफेक्टेंट के तौर पर एक्ट करते हैं, लंग सरफेक्टेंट के तौर पर। सरफेक्टेंट वो वाला सब्सटेंस होता है जो कि सरफेस टेंशन को, लिक्विड की सरफेस टेंशन को रिड्यूस करता है, ठीक है। तो जो हमारे पास लंग सरफेक्टेंट है उसके अंदर जो है phospholipids यूज़ होते हैं, या वो phospholipids कुछ जो होंगे वो लंग सरफेक्टेंट के तौर पर एक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये उनका एडिशनल फंक्शन है मेम्ब्रेन के साथ काम करने के अलावा जो है। Essential component of bile, in contrast to triglycerides with is which is essentially synthesized only in liver, adipose tissue, lactating mammary glands and intestine, intestinal mucosal cells. अब ये जो इसके अलावा phospholipids के अलावा कुछ जो इनकी मुखालफत में हम ट्राइग्लिसराइड है उनको अगर हम डिस्कस करें तो ये जो है वो बहुत से सेल्स में बनते हैं, लीवर्स में बनते हैं। ट्राइग्लिसराइड की बात कर रहे हैं कंपेयर करके फॉस्फोलिपिड से कि जो ट्राइग्लिसराइड्स हैं वो एडिपोज टिश्यू में बनते हैं, वो लीवर में बनते हैं, मेमरी ग्लैंड्स में बनते हैं, इंटेस्टाइनल म्यूकोजल सेल्स में बनते हैं। लेकिन जो हमारे पास जो होंगे मेच्योर एरिथ्रोसाइट्स होंगे ना, उनकी, उनको अगर हम निकाल दें तो उसके अलावा जो भी हमारे पास एसेंशियल सेल्स होंगे वो तमाम के तमाम सेल्स phospholipids को प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। ट्राइग्लिसराइड्स तो मतलब अपनी कुछ कॉन्फाइंड प्लेसेस होती हैं जिनसे प्रिपेयर होते हैं, लेकिन जो हमारे पास phospholipids हैं वो इथ्रो इथ्रोसाइट्स के जो मेच्योर सेल्स होंगे उनके अलावा तमाम सेल्स जो हैं उनके अंदर ये एबिलिटी होती है कि phospholipids को जो है वो प्रिपेयर कर सकें। यहाँ पर अब ये बात आती है कि हर सेल की ये एबिलिटी कैसे हो सकती है। इसलिए हो सकती है कि हर सेल के अंदर मेम्ब्रेन होती है, पूरी बॉडी सेल से बनी है, हर सेल के अंदर मेम्ब्रेन होती है और मेम्ब्रेन के अंदर phospholipids होते हैं, ठीक है। तो हर सेल जो है तकरीबन वो phospholipids को प्रिपेयर करता है, सिर्फ जो मेच्योर एरिथ्रोसाइट्स हैं उनके अंदर phospholipids की प्रिपरेशन नहीं होती। इज़ दैट क्लियर कि हमने यहाँ पर जो फॉस्फोलिपिड की स्ट्रक्चर पढ़ी उसमें हमने उन उनको दो क्लासेस में सेपरेट किया था। फास्फोग्लिसराइड्स को जो है वो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स में हमने इसको किया था और स्फिंगोफॉस्फोलिपिड्स में किया था, ठीक है। और इसके बाद हमने जो है इनका हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन पढ़ा था, ठीक है। और हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन की वजह से हमने कहा था कि ये मेम्ब्रेन के साथ जुड़ के मेम्ब्रेन को बाइलेयर बनाता है, ठीक है। फिर हमने इनका जो है वो सेकंड फंक्शन पढ़ा था जिसमें ये लंग सर्फेक्टेंट के तौर पर एक्ट करते हैं, और फिर हमने इनकी कंपोजिशन पढ़ी कि ये कहाँ पर बनते हैं। तो ये बेसिकली फास्फोलिपिड का फर्स्ट मॉड्यूल 138 था हमारा, जो हमने कवर कर लिया। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो आ, है वो phospholipids नहीं है, वो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स है। अब देखें phospholipids के अंदर जो ये कंपाउंड था ये फास्फोरस और लिपिड से मिलकर बना था। ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड के अंदर इसमें Glycerol लगा होगा, फास्फोरस लगा होगा और लिपिड्स लगा होगा, तो ये सब चीज़ें मिलके ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स बना देंगे। अब जो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स हमने यहाँ पर डिस्कस करना है वो एक मतलब अलग ही टाइप का है, जिसको हमने कहना है फास्फोटिडिक एसिड। फास्फोटिडिक एसिड जो है ये हमारे पास ग्लिसरोफास्फो एक लिपिड है जिसकी हमने इस पूरे मॉड्यूल में डिस्कशन करनी है, ठीक है। It is the simplest phosphoglycerides, it is the diglycerol with the phosphate group on the third carbon of glycerol. Diglycerol का मतलब क्या है कि फॉस्फो फास्फोटिडिक एसिड जो है इसको सिंपली फास्फोग्लिसराइड भी कहते हैं और ये डाइग्लिसराइड होता है। डाइग्लिसराइड का मतलब है इसके अंदर दो Glycerol के ग्रुप लगे हुए होते हैं और एक जो होता है वो थर्ड कार्बन पे फास्फेट ग्रुप लगा हुआ होता है। बेसिकली टू ग्रुप्स होते हैं इसमें Glycerol के, एक होता है फास्फोरस का ग्रुप जो कि थर्ड कार्बन पे लगा हुआ होता है, तो इस वजह से ये जो है फास्फोटिडिक एसिड जो है इनका नाम है, या इसका इसको कह लें कि ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड जिसे कहा गया है। अब जो फास्फोटिडिक एसिड है is the precursor of the other membrane of this group.
अब दूसरे जो मेंबर्स हैं हमारे पास, हमने कहा ना कि जो हम डिस्कस कर रहे हैं ग्लास्ट्रोफास्फोलिपिड्स है, और ग्लिसरोफास्फोलिपिड्स का पहला मेंबर हमने डिस्कस किया फास्फेटिडिक एसिड। अब जो फॉस्फोटिडिक एसिड है ये दूसरे जो भी ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स हैं उनके प्रीकर्सर हैं, मतलब नेक्स्ट आने वाले जितने भी हमारे पास ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स होंगे उनको फास्फोटिडिक एसिड ने बनाना है। वो कंपोजिशन और फॉर्मेशन भी हम नीचे पढ़ सकते हैं। Further esterification with the low molecular weight alcohol give the glycerol phospholipids. In general, glycerol phospholipid contain, जैसे ही हम फास्फेटिडिक एसिड जो है इसकी एस्टेरिफिकेशन करवाएंगे लो मॉलिक्यूलर वेट वाली अल्कोहल के साथ, तो हमारे पास फर्दर जो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स हैं वो बन जाएंगे। क्योंकि हमने यही बात की कि जो आ, हमारे पास फास्फेटिडिक एसिड है उससे फर्दर जो है वो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स बनने हैं। तो जैसे ही हम लो मॉलिक्यूलर वेट वाली अल्कोहल के साथ रिएक्शन करवाएंगे फास्फेटिडिक एसिड का, तो ये हमारे पास फर्दर ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स बना देंगे जो कि मुख्तलिफ तरह के हो सकते हैं। इनमें कुछ की जो कार्बन है वो सिक्सटीन होगी, कुछ की एटीन होगी, ठीक है। ये हमने चीज़ जो है वो याद रखनी है कि जब इस फास्फेटिडिक एसिड से फर्दर ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स बनने हैं तो वो किस तरह के होते हैं। तो in general phospho glycerophospholipids contain C sixteen और C eighteen saturated fatty acid at C carbon number one. अब जो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स होते हैं ना, उनके अंदर कार्बन सिक्सटीन कार्बन वाले और एटीन कार्बन वाले saturated fatty acids carbon number one पे जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। क्योंकि जाहिर सी बात है सिर्फ फास्फो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स के अंदर सिर्फ फैटी एसिड्स तो नहीं होते, दूसरे कंपाउंड भी होते हैं। तो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स की जो कार्बन नंबर वन है उनका उस पर जो है वो सैचुरेटेड फैटी एसिड जिनकी कार्बन की तादाद एटीन होगी या सिक्सटीन होगी तो वो अपने आप को बाउंड किए हुए होंगे। एंड कार्बन नंबर एटीन और C twenty unsaturated fatty acid at C two in addition. तो सी सिक्सटीन और सी एटीन वाले तो सैचुरेटेड होंगे, इसके बाद और वो कार्बन नंबर वन पे होंगे, ठीक है। इसके बाद जो है ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स की कार्बन नंबर टू होगी, उस पर अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स जिनके कार्बन नंबर सी एटीन और सी ट्वेंटी होंगे वो लगे हुए होंगे। तो बेसिकली हमने कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर टू डिस्कस की है ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स की, जिस पे कार्बन नंबर वन पे सैचुरेटेड फैटी एसिड्स अटैच होते हैं और कार्बन नंबर टू पे अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जो हैं वो अपने आप को बाउंड किए हुए होते हैं, और कार्बन नंबर थ्री पे जो है वो फास्फेट ग्रुप होता है। बेसिकली जो हमने पीछे बात पढ़ी ना, हमने यही पीछे पढ़ा था कि जो ये डाइग्लिसराइड होता है, ठीक है, इसमें थर्ड कार्बन पे एक फास्फेट ग्रुप होता है जबकि दो Glycerol ग्रुप लगे हुए होते हैं। और ये जो सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं ना, ये बेसिकली वही वाले दो Glycerol ग्रुप हैं, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर कंसेप्ट क्लियर करना कर लेना चाहिए।
इसके बाद है कि the phosphate group on phosphatidic acid can be esterified to another compound containing a hydroxyl group. हमने पीछे बात की कि फास्फेटिडिक एसिड जो है वो प्रीकर्सर है, फर्दर हमारे पास जो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स हैं तो वो प्रीकर्सर है, इसका मतलब उसने फर्दर हमारे पास ग्रुप बनाने हैं, तो वो कैसे बनाएगा? इसके जो फास्फेट ग्रुप होगा हमेशा वो एस्टेरिफाइड करेगा, उसके फास्फेट ग्रुप के ऊपर आके कोई फर्दर ग्रुप अटैच होंगे और वो एक नई चीज़ बन जाएगी। तो फास्फेटिडिक एसिड जो है वो इस तरह से प्रीकर्सर के तौर पर एक्ट करेगा। प्रीकर्सर का मैंने पिछले मॉड्यूल में भी डिस्कस किया था। प्रीकर्सर वो चीज़ होती है या वो कंपाउंड होता है जो आने वाले नेक्स्ट मेंबर्स को बना सके, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जो सीरीन होगा, जब सीरीन फास्फोटिडिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो फास्फो टाइडल सीरीन बन जाएगा, ठीक है। और जब हमारे पास ये एथेनलो अमाइन जो है वो फास्फोटिडिक एसिड के साथ अटैक करेगा तो फास्फोटिडल अमाइन हमारे पास बन जाएगा। अब ये देखें कि सिर्फ एक एक चीज़ जो है वो ऐड हो रही है। सीरीन ऐड हुआ तो फास्फोटिडल सीरीन बन गया और एथेनो अमाइन ऐड हुआ तो हमारे पास फास्फोटिडल एथानॉल अमाइन बन गया। इसके बाद कोलाइन जो है अगर वो अटैच होगा फास्फोटिडिक एसिड के साथ तो फास्फोटिडिक कोलाइन जो है बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद इनोसाइटोल जो है अगर वो फास्फोटिडिक एसिड के साथ अटैक अटैच होगा तो फास्फोटिडल इनोसाइटोल बन जाएगा हमारे पास। तो बेसिकली वही चीज़ आ गई, हमने कहा कि जो हमारे पास फास्फोटिडिक एसिड है वो प्रीकर्सर है, इसने फर्दर जो हमारे पास ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स है वो बनाने हैं। तो कैसे बनाए हैं ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि आ, कोई भी जो दूसरा ग्रुप है, सीरीन हो गया, एथेनॉल अमाइन हो गया, ठीक है, कोलाइन हो गया, वो आकर उनके साथ अटैच होते गए और उनके रिस्पेक्टिव कंपाउंड बनते गए, ठीक है। तो ये आ, हमारे पास इसकी डिस्कशन हो गई कि ये कैसे प्रीकर्सर के तौर पर एक्ट करता है। आगे है कि glycerophospholipids can be any of wide variety, so a given phospholipids may consist of several molecular species each with its unique component of fatty acids. अब जो ग्लाइसरोफॉस्फोलिपिड्स हैं वो वाइड वैरायटी होते हैं, ठीक है, तो इनकी वाइड वैरायटी की वजह से तो ये कितनी भी इसकी स्पीशीज़ हो सकती हैं जो कि बॉडी के अंदर मतलब एक्ट करती हैं, बॉडी के अंदर फंक्शनल रोल प्ले करती हैं। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि ग्लाइसरोफॉस्फोलिपिड्स वाइड रेंज के होते हैं और ये बॉडी के अंदर बहुत वास्ट मकदार में जो है वो एक्ट करते हैं, वास्ट वास्ट मकदार में फंक्शनल रोल प्ले करते हैं, ठीक है। For instance dipalmitoyl phosphatidyl choline and palmitoyl oily phosphatidyl choline are two different example of lecithins. Lecithins यहाँ पर क्या है, पीछे हमने पढ़ पढ़ा जब कोलाइन फास्फोटिडिक एसिड के साथ मिलेगा तो फास्फोटाइडल कोलाइन जो है वो हमारे पास बनेगा, उसको हमने कहा था लेक्टिथिन, ठीक है। अब लेक्टिथिन जो है उसकी फर्दर दो एग्जांपल्स हैं जो यहाँ पर उन्होंने डिस्कस की हैं, वो है पाल्मिटॉयल फास्फोटाइडल कोलाइन और हमारे पास डिप्लामाइटोल फास्फोटाइडल कोलाइन। ये दोनों जो हैं ये हमारे पास फास्फोटाइडल कोलाइन की या लेक्टिथिन जो है इसकी एग्जांपल्स हैं।
ठीक, तो ये हमारे पास 139 जो है वो मॉड्यूल था जिसका हमने जिसको डिस्कस किया। बहुत सिंपल है, एक दफ़ा ओवरव्यू मैं इसको आपको दे देती हूँ कि हमने ग्लाइसरोफॉस्फोलिपिड्स पढ़ा, ठीक है, उसके अंदर हमने फास्फोटिडिक एसिड हमने जो है वो डिस्कस किया। फास्फोटिडिक एसिड में हमने बताया कि दो Glycerol ग्रुप होते हैं और कार्बन नंबर थ्री पे एक फास्फेट ग्रुप होता है। फिर हमने कहा कि जो कार्बन नंबर इनकी वन और टू होती है उस पर दो Glycerol जो ग्रुप लगे, हमने कहा ना दो Glycerol होते हैं, तो कार्बन नंबर वन पे सैचुरेटेड फैटी एसिड्स Glycerol के तौर पर लगे होते हैं, कार्बन नंबर टू पे अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स लगे होते हैं Glycerol की फॉर्म में, और जो कार्बन नंबर थ्री होती है उसके ऊपर फास्फेट ग्रुप जुड़ा हुआ होता है। ये चीज़ हमने डिस्कस की। फिर हमने डिस्कस किया इसमें कि फास्फोटिडिक एसिड जो है वो प्रीकर्सर है दूसरे ग्रुप्स का, यानी कि दूसरे ग्रुप्स को बनाता है, ग्लाइसरोफॉस्फोलिपिड्स के दूसरे ग्रुप्स की प्रिपरेशन करता है जो फास्फेटिडिक एसिड है। तो वो हमने फिर पढ़ा कि कैसे कैसे वो सीरीन मिला फास्फेटिडिक एसिड के अंदर, तो फास्फोटाइडल सीरीन बन गया, ठीक है। इसी तरह जो है जो कोलाइन है वो फास्फेटिडिक एसिड के साथ मिला तो फास्फोटाइडल कोलाइन बन गया, ठीक है। तो ये हमने इन दूसरे दूसरे जो कंपाउंड्स हैं उनकी प्रिपरेशन देखी और ये देखा कि कैसे phosphatidic acid as a precursor act करता है। फिर हमने फर्दर स्टडी की कि ये वाइड वैरायटी का है बॉडी के अंदर फंक्शनल रोल प्ले करने के लिहाज से, ठीक है। फिर हमने यहाँ पर फास्फोटाइडल कोलाइन या लेकीथीन जो है इनके दो मेंबर्स हमने यहाँ पर डिस्कस किए, ठीक है, कि dipalmitoyl phosphatidyl choline and palmitoyl phosphatidyl choline जो है ये हमारे पास फास्फोटाइडल कोलाइन की दो एग्जांपल्स हैं, इनको हमने डिस्कस किया। ये हमारे दो मॉड्यूल्स थे जो आज कवर हो गए, ठीक है। बेसिकली हमने इसमें phospholipids को डिस्कस किया है दो डिफरेंट कैटेगरी के लिहाज से, ठीक है। तो आई होप सो आपको आज का लेक्चर जो है वो क्लियर हो गया होगा। आप लोग अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मज़ीद वीडियोस की जो नोटिफिकेशंस हैं वो आपको शो होते रहें।